Hello everyone, welcome to Bhawana lifestyle. आज मैं आप लोगों के साथ ढोकले की रेसिपी शेयर करूंगी। ढोकला बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कटोरी बेसन, आधा कटोरी सूजी और एक चम्मच चीनी और टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक भी ऐड कर दें। ऐड करने के बाद इसे आप हल्का सा मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद आप इसमें पानी को ऐड करें। पानी इसमें हमें धीरे धीरे करके ऐड करना है, एक साथ ऐड नहीं करना है, वरना ये बहुत ज़्यादा पतला हो सकता है। तो आप देख सकते हैं मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर रही हूँ। हमें इसकी कंसिस्टेंसी जो रखनी है वो बहुत ज़्यादा पतली या बहुत ज़्यादा थिक नहीं होनी चाहिए। अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी थोड़ी सी हल्दी, जो कि मैंने कलर के लिए ऐड की है। अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब मैं इसमें डालूँगी एक से डेढ़ स्पून लेमन जूस और इसे आप अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। तो अब आप देख सकते हैं हमें इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह रखनी है, बहुत ज़्यादा पतली और बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखनी है, वरना ढोकला सही नहीं बन पाएगा। तो अब मैंने ले लिया है माउल ढोकला बनाने के लिए। तो इसमें मैं ऑयल लगा लूँगी ताकि जो हम ढोकला बनाएं वो इसमें चिपके नहीं। तो इसे अच्छे से आपको ऑयल से ग्रीस कर लेना है। तो हमने जो बेसन का पेस्ट तैयार किया था उसे मैंने पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखा था। और अब इसमें मैंने एक स्पून इनो मिला दिया है। आप चाहें तो इसमें बेकिंग सोडा भी मिला सकते हैं, बट मैंने इसमें इनो मिलाया है। और इसे हमें चार से पाँच मिनट के लिए ही फेंटना है, बहुत ज़्यादा इसे हमें नहीं फेंटना है। और तुरंत इसे हमें फिर माउल्ड में डाल देना है। इसे हमें बहुत ज़्यादा देर तक बाहर नहीं रखना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे फेंटने के तुरंत बाद माउल्ड में डाल दिया है। माउल्ड में डालने के बाद आप इसे थोड़ा अच्छे से हिला लें। अब मैंने गैस पे रख दी थी कढ़ाई ताकि जो पानी है वो बॉयल हो जाए। मेरे पास कोई स्टैंड नहीं था, इसीलिए मैंने पानी के ऊपर कटोरी रख दी थी। अगर आपके पास कोई भी स्टैंड हो तो आप वो भी रख सकते हैं। और उसके ऊपर मैंने रख दिया है माउल। तो अब इसे हम बीस से पच्चीस मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। जब तक ढोकला बनेगा तब तक हम शुगर सिरप बना लेंगे। तो शुगर सिरप बनाने के लिए हमें चाहिए तीन हरी मिर्च, थोड़े से करी पत्ता, राई और डेढ़ स्पून लेमन जूस और डेढ़ स्पून शुगर और थोड़ी सी नमक। तो अब मैंने पैन में थोड़ा सा ऑयल डाला था और ऑयल में मैंने डाल दिया है राई, करी पत्ता और थोड़ी सी हींग और हरी मिर्च। अब इसे हम अच्छे से थोड़ी देर भून लेंगे। भूनने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी वन कप वाटर और फिर इसमें मैं डेढ़ स्पून चीनी ऐड कर दूँगी। और बहुत थोड़ा सा इसमें हमें नमक ऐड करना है क्योंकि हमने नमक ढोकले में भी डाला है तो ज़्यादा नमक इसमें नहीं डालना है। थोड़ी देर ऐसे ही उबाल आने देंगे, हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हम सिर्फ शुगर का एक सिरप तैयार कर रहे हैं जो कि हम ढोकले में डालेंगे। तो इसमें अब मैंने ऐड कर दिया है डेढ़ स्पून लेमन जूस। तो अब इसे मैं थोड़ी देर पकने दूंगी। तो बस आप देख सकते हैं ये अच्छे से पक चुका है और इधर हमारा ढोकला बनकर तैयार हो चुका है। तो हम देखते हैं। तो अब आप देख सकते हैं ढोकला कितना परफेक्ट तैयार हो चुका है। हमें इसे एक बार चेक कर लेना है कि ये पका है या नहीं। तो मैंने एक साफ टूथपिक ली है और इसे आप ढोकले में डिप करके देखें, अगर ये बिल्कुल साफ़ निकल जाए तो इसका मतलब है कि आपका ढोकला बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हो चुका है। और अगर ये थोड़ा सा भी चिपके तो मतलब आप इसे थोड़ी देर और पकाइए। तो ढोकला बनके तैयार है, तो मैंने इसे उतार लिया है। और अब आप देख सकते हैं ये कितना स्पंजी बना है। अब इसे मैं पीसेस में कट कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं ये कितना स्पंजी बना हुआ है। मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ। तो अब इसमें मैं लगा दूँगी जो मैंने तड़का तैयार किया था शुगर सिरप का, वो मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छे से हमें ये सिरप पूरे ढोकले में डालना है ताकि ये अच्छे से इसके अंदर तक चला जाए।
तो बस इसी तरह से आपको ढोकला बनाना है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके घर में ये सबको पसंद आएगा, बड़े बच्चे, क्योंकि ये बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होता है। तो आप देख सकते हैं ढोकला बनकर तैयार है, बिल्कुल परफेक्ट। तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करना ना भूलें। बाय।